स्पूप बैटिंग क्रब है ये अच्छा टूप ओपनिंग बल्ले बास दूप स्पिन का समय आकरमण के लिए आ रहे हैं और स्पिलर गेंड की तो ऐसी की तैसी करके रख दी उठा दिया मैदान के उपर से चारं के लिए लगता है गेंड बास को कुछ संदेश देना चाहते हैं पहली गेंड पे ही चौका अज़ा है अज़ा है अज़ा है लगता है बल्ले बास ना खुछ इस मिरने से बल्ले बास ले डिव्यू का पैस्वल दिया है और ये लेग भी फॉर आउट शानदार डिलिवरी जिसने बल्ले बास को फांस लिया नया बल्ले बास आता हुआ लगता है अपनी टीम के उमीदों पर खरा उत्रेगा क्या ये टाइम नहीं करता है बॉलर का निराशा जनक प्रदर्शन गेम के साथ नहीं चलता रहे है उम्दा टाइमिंग क्या ये पाउंडरीस की है ट्रिक होगी इस पेल में अच्छा पालमेल बनाने ये काफी संभर्ष करना पर आए ट्राइयों का अच्छा इस्तमार गेम को पोटा जीरा स्टैंड में ओवर की समाप्तिता अच्छा इस पिनर आज़ा के रॉकेट के साथ गेम भी चलिया अंत्रिक्स में छे रन और मिलेंगे क्या गर्मा गरम शुरुआत हुई है पहली गेम पे ही चौका जड़ दिया बढ़िया कदमों का इस्तमाल यहाँ चार अंदे कर जाएगी जबरदस्त प्रहार गेम गई बहुत उपर इन्होंने बहुत से पुफानों का सामना एक साथ किया है क्योंने जबरदस्त आज़े दारी पनले बाग ने किसी चीज से संपर नहीं किया सिवाए हवा के इस गेंद के साथ हुई टाटा बाई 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 अंतिम गेंद पर लगा चौका एक महंगा ओवर जिसकी भरपाई करने के लिए गेंद बाजी टीम को अच्छी खासी बुखने करने पड़ेगी स्पिन का समय आकरमण के लिए आरे और स्पिनर इसे पता है कि एक एक रोका हुआ रण माईने रखता है मजबूत बाजू ने खूप फूरत रोख रहेका यह बहुत बढ़िया रणिंग बिट्न दविकेश पर आये और स्वीप कर दिया है बॉलर को उचलती पूपती छलांग लगा दी गेंग बारी किनारा और गेंचली बाउंडरी की ओर इससे जादा अलिशाम नहीं हो सकता और गेंग गई हवाई यात्रा पर बिना टिकेट छे रम और मिलेंगे ओवर की अंतिम गेंग पर चार रन ये एक महंगा ओवर था बॉलर अपने प्रदर्शन से खुश नहीं है दोनों बल्लेबाज इस पारी में एक उस्वे को पूरा स्थियों बेते हैं इनकी गेंद बाजी में फोरा परिवरतल है क्या ये कुछ स्पीड है बात अच्छा थेला बल्लेबाज ने छे रन के लिए जबर्दस्कार स्ट्रोक लगाया डीप इस विकेट छेतर जी तरफ इस बाहु बली को रोपना ना मुम्किन चार रन और मिलेंगे एक फिल्डर ग्रीपील तैयार गेम को पकड़ने के लिए क्या बाउन्डरीज की हैट्रिक होगी चली चली रे गेंद मेरी चली रे और लगा कनाटन छपका इस पेल में अपने लाइन ओव लाइन तर नियंतर नहीं रख पा रहे हैं चौके के साथ उन्हें पचास रन का उक्रा पार किया एक बढ़िया पारी जब भी ये दोनों क्रीस पर कदम रखते हैं तो बॉल की तो श्यामत आ जाती है स्पिन का समय आखरमण के लिए आ रहे हैं और स्पिनर केम खाथ उन्हें और एक सुरक्षित हाथों ने गेम को लपक लिया कहा नहीं खता और गेम गई चार रन के लिए दो की बनती है जोड़ी और तीन की है ट्रिक क्या ये करपाएंगे चत्के के साथ अपना अब्शे का पूरा किया समाल है ये क्या जा रहा है यूए पो नहीं भीया गेम जा रहे है छे रन के लिए दर्शक बीरगा में कैचिफ और लगता आब इसे रोकना संभाई कि कैचिफ और चार रन के साथ ये ओवर समाप्ध हो गाई रखता है बालर के लिए महनगा ओवर साबित होगा किपर टिपर इसे पता है कि एक एक रोका हुआ रन माइने रखता है मजबूत बाजों ने खूब सुरत ठोखेगा बल्ले बाजे हुप किया और ये शौट बल्ले के बुट से दन गनाती हुई गेंद बांडरी में अच्छा लगता है इन दोनों को क्रीस के छोर पर देखते हुए हमेशा अधरपूर मनोरंजन देने के लिए तैयार है आक्रमक शौट लगाते हुए पाल बाल बचे गेंद बास के अंतिन गेंद को मिला बल्ले का रिटरन गिफ चौके के साथ गेंद बास का एक खराब ओवर इनकी गेंद बासी में थोड़ा परिवर्तन है क्या ये कुछ स्पीड अर्जित कर पाएंगे गेंद बासी के लिए आ रहे हैं मीडियम पेस गेज़ा के मारा है पूचा मारा है इस जोड़ी की बीच अच्छी ताल में लाजवाग रुनिंग और अंथ में अच्छी फील्ड है वाग अच्छी थोप हैं कि सी रस्नम्स के उपर लगता है गेंद मेदान के बाहर जा रही है उठा दिया है छे रन के लिए खूर फूर अच्छी और इनको एक अच्छी साजेदारी बनानी पड़ेगी बजबूत कोटल खड़ा करने के लिए जबर दस शाट से भपूर एक शांदाश शता यहां गेंद बाज में बल्ले बाज के छक्चे छोड़ा दिये है चार रंग के साथ यह उसाथ है इस ओवर में बहुत धीली गेंद बाजी होई एक महगा ओवर जिसका खामियाजा इनको भुगतना पड़ सकता है गेंद बाजी के लिए आ रहे हैं मीडियम पे सर कैच भाईया आप क्या होट पच्चता है जब चिडिया चुग गई खेट आसान कैच दे दिया अपने फिल्डर को इसको अपना बेसिक गेंद खेलना चाहिए और अपनी विकेट नहीं गवानी चाहिए कदर मागे बढ़ाया और पहुचा दिया गेंग को लेक्स साइट की तरफ बहुत अच्छा प्रयास फिल्डर द्वारा बढ़िया थ्रोग टुएंग का खाता खुला एक रट के साथ प्रशड द्वारा बढ़ाया नेक साइट की ओग फिल्डर बने दर्शड दर्शड बने फिल्डर ये इन दर्शड दीरगा में छेरन फिल्डर बैदान में जा रहे हैं अपनी ताकत का प्रदर्शन किया इस धमा के दर्शोक से उठा दिया चारन के लिए रन भागने की ज़रूरत ही नहीं दो की बनती है जोड़ी और तीन की है ट्रिक क्या ये कर पाएंगे एक से उत्ती हुई गेंद को जाने दिया बल्लेबाज ने गेंदबाज की भावनाओं को थोड़ी ठेस लगी और स्पिनर आएंगे इन बाजी के लिए बेकरार है विकेट ले में के लिए स्पिन का समय आप रुमर्ण के लिए आ रहे हैं अच्छा शॉट ठेला बल्लेबाज में गेंद फील्डर के हाथों में सीधा वापिस ठेका गेज़ेट और अमेरिक आपसान से कैच के साथ आए शमात्थोई इस बल्लेबाज की ये विद्वन्सक पारी नए बल्लेबाज आते हुए इनको टीम प्लैन के मुताबिक खेल कर पारी को संभालना होगा ये आप्रमंट स्टम्स के लिए नहीं था बोस जबरदस्शा रेरिक प्रहार हवाई फायर किया एक टप और चौका अपना खालता खोला करारे शॉट के साथ ये जाती हुई स्टम्पिंग के लिए जोरदार अपी एक टाइसे दोबारा देखना पड़ेगा कासी करीबी मामला अब तीसरे अंपायर के हाथ में है ये निरने बैतरीन स्टम्पिंग की पर द्वारा लेकिन बल्लेबास का पैर क्रीस में आ चुका था कलाईयों का चेस्ट माल गेंग को पड़ाए सीजा स्टैंड में ओवर की समाप्ति पर गेंग बाजी के लिए आ रहे हैं मीडियम पेसर गेंग दिया गया अंपायर द्वारा बनलेबास अंपायर के पैस में से नाखुष लगता है रिव्यू के लिए जाएंगे बनलेबास ने रिव्यू के पैसर लिया है अंपायर ने कहा आउट और जश्न का माहौल फिल्डिंग यूनिट में टेल एंडर जा रहे हैं खेलने के लिए लगता है कैट्टन का कोई नया प्लान है पील्डर फिल्डर फिल्डान में जा रहे हैं नया बनलेबास अब समय है स्कोरिंग की गती को बढ़ाने का लगता है बाल बाउंडरी तक जाएगी ओचा नहीं गई चार रन क्या गर्मा गरम शुरुआत हुई है पहली केल पर ही चौका जट्टिया ओ यह बहुत करीब था है प्रिक चांस खो बैठें बनलेबास की गलती फील्डर की खुशी चलिए वापस इनको अपनी टीम के लिए टिक कर गेम के अंग तक खिलना होगा कैच फिसलन भरी फील्ड है आपर लेकिन कैच लपक लिया और विश्वस मिये और गेंद बास को मिली आज की पांचवी विके जबर्दस प्रदर्शन अब इसे अंग तक रहे कर इश्वारी को सभालना होगा ताकि एक अच्छो फूटक चतुर फूटक और हल्का सप्लेक और गेंद पाइल लगाई और तरी कमाई अब शेत रक्षक अपनी टांगे खोल पाएंगे और इन शेकों को रुपने का प्रयास करेंगे शेत रक्षक इस गेंद पर स्वीप किया नजाकत से बड़ी आकद्मों का इस्तमाल यहां चार रंदे कर जाएगी और ये बल्ले के बीचों बीच में से शॉट लगाया अउपसाइड पर जड़ दिया विस पोट अच्छो इसे पता है कि एक एक रोखा हुआ रम माईने रखता है मजबूत बाज़ों में खूपसूरत थोख है का अंबाजने का आउट और जश्न का माहौल फिल्डिंग इनिट में बन्नेबाज रंद बनाने में चूप गए है अधिकतर ये मिडल ओडर में बल्ले बाजी करते हैं पर लगता है लाइनप में फिर बगल एक भुपनी पर आयर और गेन को कहा कि आप बाउंडरी पर इस अवविश्वच निए फिल्डिंग से दर्शक पागल हुए जा रहे हैं कि इपस कि इनकी गेंध वाजी में थोड़ा परिवर्तन है क्या ये कुछ स्पीड अर्जित कर पाएंगे गेंद बाजी के लिए आ रहे हैं मेडियम पेस जगा बनाई और कलाईयों का सुन्दर उप्योग गेंद पीजिसे लेक्स साइट की तरफ जबते हैं और अंत में अच्छी फूर बहुत अच्छी थोग है किसी दा स्टम्स के उपर एक जबर्दस तरिश्माई गेंद बल लबास चारों खाने चित अच्छी के हाथों से आंसाइट पर खेला और बिलकुल आराम से कि बांसाइट पर खेला है तो इस बार को छोड़ानों के लिए इपर तो इस बार को खेला और बिलकुल आराम से की बांस कि बांसाइट का प्लिक किया इस बार को छोड़ानों के लिए कि पास अंतिम गेंद पर बल्लेवास ने दो रंड बटो रहे स्पिन का समय आकरमण के लिए आरे और स्पिनर स्वीप की अफूरती से खेल दिया सीधा फिल्डर की उपर से टपा खाया और चौका बहुत सुंदर स्वीप गेंद फील्ड को चीर थे दो की बनतीय जोड़ी और टीन की है ट्रिक क्या ये कर पाएंगे जाहिर तोर पे ये नई चीज पोचने तो नहीं सिखाई होगी पिल्डर की बहुत अच्छे थो सीधा स्टंप्स के उपर अच्छा च्छा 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 उदाशी बनी खुशी पांशाइड को प्लिक क्या इस बार को चोड़ रहने के लिए कि पास ये गेन तो मानों हो गई या द्रिश्य जबर्दस टिलिग्रीज ये ओवर ऐसा लंगर था कि जिन ना च्राहे खालों रहेगा ओवर लेकिन बैटिंग टीम के लिए बहुत नापदा है स्पिन का समय आख राग के लिए आरे औफ स्पिन है एक अच्छे शॉर्ट का चैनल किया द्राइब कर इसे पता है कि एक एक रोका हुआ रंग माइने रखता है मस्पूद बाजों ने खूब सूरत प्रोपने कर दो स्वीप किया कोई वाफी नहीं गेंबास को तो बल्ले बाज मुश्किन में पड़ सकते हैं तेजी दिखानी होगी विकेट पर जबें दोनल की क्या अच्छी साज़े दाए बल्ले बाज इस गेंड को परक ही नहीं पाई क्या गेंड थी अब बादे का आउट और जश्न का माहौल फिल्डिंग यूनिट में एक बहुत खास इनिंग के ज़रूरत पड़ेगी टीम का बेडा पार करने के लिए अगर के हाटों से अंसाइड का ठेला और बिलकुल आराम से स्वीप किया फूर्ती से अंसाइड पर प्लिक किया इस बार कुछ और अनों के लिए बहुत अच्छा प्रयास भी इंडर द्वारा बढ़िया थ्रोग कि अंसाइड बाजू ने क्या फूर्ती से दोड़ लगा हैं एक फिल्डर बिलकुल तैयार गेम को पकड़ने के लिए दन दनाती हुई गेम बाउंडरी में ये अक्रमांट स्टम्स के लिए नहीं था बाउंडरी में एक आफ पे न क्या आपके लिए बिखरेंगी उम्मीद है पिल्डर को चीटी हुई बाउल निकल गई दो गर्मा गरम बाउंडरीज लगाता क्या आप बाउंडरीज ये हैट्रिक होगी ये शॉट अब तो किसी भी किताब में नहीं मिलेगा बॉस गेन फील्डर के हाथों में रसीधा वापिस प्रेकार फिचा के मारा है उचा मारा है एक और चौका गेन बाउंडरीज में अपने सारे हत्यार आजबान ये हैं लेकिन कुछ काम नहीं कर रहा कैच बैटिंग टीम का मनोग गेन बाजी के लिए आ रहे हैं मीडियम पेसर पावर प्ले के लिए गेन बाजी के कप्तान ने फिल्डर्स को आगे किया है गेन बाज बल्ले बाज का रिदम तो ना चाहते हैं साइड चेंज के लिए जा रहे हैं इसे पता है कि एक एक भोका हुआ रन माइने रखता है मजबूत बाजों ने खूब सुरत ठोफेंका डाइव तो खूब लगाई लेकिन क्या घर पहुँचे जोड़दार अपील पॉलिंग टीम दॉआ रहा है मगर अंपायर में बल्ले बास के पक्ष्णी के लिए बल्ले बास का खाता हुआ इस सिंगल के साथ बिजनी के तरा दोड़े और बाउंडी से थोड़ा पहले रोका क्या फूर्टी दिखाई है शान दार करीके से रोका बल्के हाथों से उन साइड पर खेला और विल्कुल आराम से पहले बास का खाता खुला इस सिंगल के साथ ओवर के अंतिम गेम पर चार रन भो रहा है गेन बाजी में परिवर्तन इस मध्यम गती के गेन बाज में कुछ मध्यम नहीं है फ्रेंट फूट पर आ गया है और भड़िया तरीके से डिफेंड की है कमाल की फील्डिंग शर्दिया भाउंडरी के रुख बाजूओं में दम है फिर काहे का गम है सीधा लंबा के लाएं डाउं दर ग्राउंड चार रन के लिए गेन जा रही है मिडाउं रीजन की वर्ड ड्राइव किया लेकिन रन में तबदील नहीं कर पाए इस ओवर की सम्राप्ति पर बैट्समेन के चैरे पर कुछ खास खुशी नज़र नहीं आ रही है हो रहा है गेन बाजी पे परिवरता इस मध्रम गति के गेन बाज से टेक्सबुक कवर ड्राइव अहां मजा आ गया और अंट में अच्छी फिल्डिंग बहुत अच्छी थ्रोप है कि सीधा स्टम्स के उपर फिल्डिंग ने बॉल को बहुत जल्दी देख लिया रैदाब में बहुत शांदार प्रयाद ये हुई कमाल की फिल्डिंग आप तो भाईया क्रिकेट से जादा अथनेटिक्स देखने को निब रहा है इस बार कुछ और रहनों के लिए गेम टेजी से बाउंडरी के तरफ जा रही है और माजवाब डाइब लगाई वो अप्लिया गेम को गेम पाजी टीम ने पैस्वा किया आए कि मीडियम टेस्वा अपरबर्ट जारी रही है इस पोटक शाट इतना सीधा की तीर भी शर्मा जाए और उसकी तरफ गेम ठेकी बॉल की गती को कम किया इस शांदाग डाइब से बन्ले बास को एक एक रन के लिए अच्छी खासी लड़ाई करनी पड़ रही है बहतेरीन प्रदर्शन फिल्डर्स द्वारा बन्ले बास को जगा मिली अच्छी कर फिल्डर्स के बीच इन्हें तेजी से भागना पड़ेगा सुरक्षित रहने के लिए इस जोबर में एक और डॉट बॉल और इससे बहुत खुश होंगे अच्छी के हाथों से अंचाइड कर फिला बिल्कुल आराम से अच्छी को मालूम लेकिन बल्ले बास को नहीं लाट आउट गेंपाजी टीम ने फैसला किया है कि वीडियम पेस का अक्रमन्ट जारी रखेंगे लजदी की फिल्डर्स पूरी तरफ चौका बाजूओं में दम है फिर काहे का घम है क्या अच्छो फैका है बल्ले बास बड़े शॉट फिलने के थोड़ा कत्राते हुए कोई रें नहीं इस गेंट सेट पर लगाया एक उम्धा ड्राइव खूब सूरत फॉल थू के साथ बहुत बैपरी इन स्ट्रेड ड्राइव खिला का भी बुक्स नहीं एक बार फिर बहुत अची लाइन ओ लेंट कोई रण नहीं इस गेंट के साथ हुई टाटा बाई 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 अंतिम गेंट पर लगा चौका हो रहा है गेंट बाजी में परिवर्तन इस मध्यम गती के गेंट बाज में कुछ मध्यम नहीं और अंक में फिल्डर का एक शाम बाई बाजूओं में दम है फिर काहे का घम है क्या थ्रो फेका है कि अच्छा के साथ कैज को पकड़ा शुरुआती काम्याभी में फिल्डिंग यूनिट पे काफी मदद की इसको बेसिक प्रिकेट फेलना चाहिए बस अपना नैचरल गेम खेले कि अच्छा कि अच्छा कि अच्छा कि अच्छा का फाता खुला इस सिंगल के साथ अच्छा कि अच्छा कि अच्छा कि अच्छा कि अच्छा को खशा हो झांता है यह है उंदाक्षे तरक्षन ऐसा लगता है थर्ड अमपार की ये जाएंगे अमपार निर्णे देने में कुछ जल्दवाज़ में ही दिखा रहे हैं करीब से देखना होगा इसे कोई शंका नहीं कि ये कीपर के हाथ में गई है लेकिन होट स्पॉट दिखा रहा है कि गेन बल्ले से चुकी है बैटिंग साइड ने बहुत बड़ी राहत की सांस ली है भाई बल्ले बास की रनों की भूक इस ओवर में भी नहीं मिटाई जबरदस बॉल गेम बाउजी टीम में पैस्वा किया है कि वीजियम पे और गेम गई चार रण के लिए बाद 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 का सा पुश्किया और गैप मिला डीप स्क्योर में दो फिल्डर की बाद अच्छी थ्रोव सीदा स्टंप्स की उपर वापस चलांग लगाई है लेकिन क्या ये समय पर थे लॉट आउट का अंपायर में नतीजा बल्लेबास के पच्छ में बहुत अच्छी फिल्डिंग का नजारा अब ऐसा प्रजर्शन बरकरा रहना चाहिए उंदा गेम बादी कोई रन नहीं दिया अब बल्लेबास की भैतरीन प्लेश्में जब बना ये प्लेश्क एक पल से भी कम समय में अपने आपको बॉल के आगे ठेका और कर दिखाया किया आप बाउंडरी रोकिया गाए इस बार कुछ और रनों के लिए मिद्विक्रिक फिल्डर की वर्ड्रेट किया लेक्साइड के तरह लेकिन क्ली रन नहीं एक डॉट बॉल के साथ ओवर्किश्माप्रिशन प्रेंड़ में भाजी टीव में प्रेशन हो एक दाइब लगा यूराकरी तरंगों आपका अच् तेज सीधी थ्रो अतिरिक रन बचाए फींडर ने ये गेन तो मानो हो गई अद्रिशे जबदस दिलिवरिए सुन्दर धन से कुल किया लेक्ट साइड ने इस बाहु बली को रोखना ना मुंकिन चारा नौर मिलेंगे भजब की गेम कोई संदे नहीं है कि बैटिंग साइड हताश हो रही है स्लिंक यार चूके तो हार बेशाली रहे बल्लेबार एक संतुष्टी पूर्ण समाप्ती हुई बॉलर की क्योंकि बल्लेबास के रनों पर अंकुछ लगा के रखाँ हो रहा है गेम बाजी में परिशनी कितार गोड़े और बांडी से तोड़ा पहले हो जबरदस्ट फिल्डिंग और साथ ही एक परफेक्ट थ्रो सीधा स्टंप्स के पास किया और गया फिला डीप स्क्वेर में दो फिल्डिंग और विश्वस्नी अफिल्डिंग दर्शक भी है राम वापस क्रीज की और डाइब लगाई है क्या ये आउट है कॉलर की जोरदा रपील लेकिन अंग में अंपायर देन लखा रहा है और ये चार रन सुन्दर्शा का रोका सही स्कमाइब कमाइब कुछ समय जादा ले गिया इस फिल्डिंग परिवर्फन के लिए दनने बास को जगा मिली अपसाइट पर फिल्डश के बीच जाए गेन सीधा विक्टो में लगी नेकिन समय पर पहुँच गए कोई रन आउट नहीं बॉलर इस मिलने से बहुँच निराज ऐसा लगता है रिव्यू के लिए जाएंगे बलने का किनारा लगा क्या अमपायर ने स्टंप कैमरा की मांगी है बॉलर को लगा विक्ट मिली है और होट स्टंप ने निश्चिब भी किया बाहरी किनारा और ये आउट नए बल्लबाज आते हुए इनको टीम प्लाइन के मुताब गेंग इस पर हुवर्स विंग होती हुए ओ क्या गेंग थी डॉट बॉल अडिसी के जादर जब समाथ अच्छी बॉलिंग गेंग पाजी टीम ने फ्रेश्टा किया है कि वीडियम पेस का अक्रेमन्ट जाई रखता उचलती कूपती छलाग लगाती गेंग गई बाउंडरी के खबार ही किला रहा और गेंग चली बाउंडरी की हो गेंग बाज में बल्ले बाज को बांज कर गेंग फील्डर के हाथों में और सीधा वापिस पैका इस गेंग को इने रखता अफसेट पर लगाया एक उंदर ड्राएंग कमाल की फील्डिंग शर्दिया बाउंडरी को रोका अपने इस प्रयास से गेंग बाज के लिए कोई मौका नहीं डॉट बाल हो रहा है गेंग बाजी में परिवर्तन इस मध्यम गती के गेंग बाज में कुछ मध्यम एक पल से अभी कम समय में अपने आपको बॉल के आवे थे जबरदस्त वील्डिंग और साथी एक परफेक्ट थ्रो सीदा स्टम्स के पास एक अच्छे शॉट का चाल दिया ड्राइव कर दिया गेंग को आप साइड पर हल्के हाथों से अंसाइड पर फिला और गिल्कों आराम से बल्लेबास की भेटरीन प्लेस्मेंट जबे बनाई और प्लेस कर दिया बॉल का आप साइड की तरफ यह है इंका सर्वोतम शाइड स्क्वेर काग बढ़िया कर दो स्कमार ओवर के अंतिम गेंट पर चार रन पार्ट टाइमर को गेंट बाजी के लिए बुलाए गया है बॉल की गती को कम किया इस शांदाग डाइब से गुलेल की भादी बॉल फेकी सीधा क्रीस पर अच्छा थरो इस बाद लगाया जोरदार शॉर्ट पिट से चिपत्तिवी गेंट जा रही है फिल्डेर्स ताप पूरी तरह से वर्चस लो कुछ मेही मिलने वाला भाई मिद्विकेट फिल्डेर्ट पोर्ट है किया बिल्कुल सी रस फ्लाट में गेंग लेकिन बल्लेबाज ने बहुत अच्छे डिफेंस के साथ उसे खेला इस गेंज के साथ ही टाटा बाई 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 अंतिन गेंज पर लगा चौका लेक्श पिननर आ रहे हैं गेंज बाजी के लिए इस गेंज के लिए सुरक्षित रास्ता अपना रहा है बड़ी चतुराई से गेंज की है बल्लेबाज को खेलने के लिए जगाई ने गेंज धन भागने की जरूरत ही नहीं अपने बाज को जगा मेली अच्छें का फिल्डस की बीच जैन फिल्डर के हातों में वसी रवापिस पैका अच्छें की बाज कार जगाई थे जगाई प्रति क्रिया का बढ़िया फ्रदर्शन के लिए लग दोरा रगर ते घिसरते वापस आए हैं लेकिन क्या पहुंच पाए हैं आसान मिरने अंबाय दोरा पां साइड का क्लिक किया इस बाद कुछ और रहने को लिए वजरती पूर्ती और तेस्ट रो ये हैं उंदाक्षे द्रक्षन जाने दिया गेंड को अच्छित रूप से खेल रहे हैं बहुत अच्छे बाद बोई के साथ उवर किसमापती हुए गेंड बाजी के लिए आ रहे हैं मीडियम पेसे इस गेंड को ना खेलना ही भैटर समझा एक अच्छा निरने बल्लेबास का बहुत अच्छी बींडिंग फिल्डर की बहुत अच्छी थ्रो सी रास्टांप स्की उपर एकच्छी शॉपक अच्छा हैं गया राइक कर जिया गेंड वाच्छे कर बन्ले का बाहरी किनारा लग सकता था ये किया हवाल फाया ये इनको महँदा पड़ेगा गेंज सीधा फील्डर के हाथ में मानो कह रहे हो आईए आपी का इंकजार था बन्लेबाज निराशा पूरवक वापिस जाते हुए इसको अपना बेसिक गेंज खेलना चाहिए और अपनी विकेट नहीं गवानी चाहिए लेक्स पिननर आ रहे हैं गेंज बाजी के लिए प्रीज पर जमे बन्लेबाज ने अच्छा नुमान लगाया अपसेट पर लगाया एक उम्ड़ ड्राइव खुब सुरग सेट बहुत अच्छा ने अच्छा ने लगाया बढ़िया थ्रोग वापस चलांग लगाई है लेकिन क्या ये समय पर थे जोरदा रपील है और बैट्समें अनिश्चित अम्पार ने कहा सुरग सित है बहुत सुन्दर ग्राइव सीधा बांगरी क्या फिल्डी की है जबरदस्ट देखने लाए कुछ गेंदों को छोड़ देना ही समझदारी है अच्छा नुना में लाए यहां पर अच्छी बैटिंग जाने दिया बल्लेबाज में बैटिंग टीम का प्रेशर मिरंतर बढ़ता हुआ यह बॉलर तो बहुत कंजूस निकलें किफाई की ओवर डाला और बैटिंग में खर्चा हुआ बहुत काम यह इन बाजी के लिए आ रहे हैं मीडियम पेशर अव विश्वस निये फिल्डिंग अच्छी फिल्डिंग का मुजाहरा तेसी धी थ्रो अच्टिरिक रन बचाए फिल्डर ने अच्छी फिल्डर ने रोक रोक के रुणो को रोक दिया है मिड विकेट फिल्डर के वो ग्रें किया लेक्शाइड के तरफ लेकिन फ्रूई रुणने अच्छी ने डाइव लगाई होगा ते रिक तरम रोका जेल बास के चैरे पर मुश्करा है शानदार मेडे नोवर जिसने बल्ले बास को पूरी तरह धंजोर के रच दिया लेक्श पिन्नर आ रहेंगे इन बाजी के लिए अच्छाइड को प्लिक किया इस बार को छोड़ाने के लिए दाइव लगाई और तरी कमाई बाउंडरी नहीं में पाई जबरदर स्क्रील में और साथी एक पापेक्ट थ्रोर शुट पर सब्सक्राइब अच्छा बदलाव यहां पर मजबूर किया बन्ले बास को डिफेंड करने के लिए अच्छा मिश्चरण कर रहे हैं यहां पर एक पाट टाइमर को ला तरके नजदी की फिल्डर्स पूरी तरह चौकस जबरदर स्क्रील में और साथी एक परफेक्ट थ्रोर सीरा स्टम्स के पास फिल्डर्स ने गेंग का बहुत अच्छा जुमान लगाया लेक्स साइड रीजिन के थरफ स्क्वाइर खेला मगर बुदी रहे हैं बल्ले बास की भैतरी इंप्लेस्मेंट जगे बनाई और प्लेस के दिया बॉल का उससाइड की तरफ इन दोनों ने अपनी टांगों की ग हमके हाथों से अंसाइड पर खेला और विल्कुल आराम से क्या रोका है गती और प्रती क्रिया का बढ़िया प्रदर्शन फिल्डर दोना एक शानदार ओवर समाप्त्रिया लेक्स बिनर आ रहे हैंगे इन बाजी के लिए हमके हाथों से अंसाइड पर खेला और विल्कुल आराम से फील्डर की बहुत अच्छी खाओ सीधा स्टंप्स की उपर अंसाइड पर खेला इस बार को चोराने के लिए एक तल से भी कम समय में आपको बॉल के आगे फेका और कर दिखाया कि आप बाउंडरी दो किया हैंगे लिए लेक्ट साइड की तरह लेकिन पूरान नहीं गेंद हवा में और एक सुरक्षित हातों ने गेंद को लपक लिया कहां नी खता कैच्छीधा फील्डर के सुरक्ष प्रिके टॉप स्किनर है ये ये हुई कमाल की फील्डिंग आपको भाईया क्रिक्ट से जाब है अथ्लेटिक्स देखने को बिल रहा है बॉलिंग टीम के लिए बहुत अच्छा हुआ गेंद बाजी के लिए आ रहे हैं मीडियम पेसर प्रिके हाथों से अंसाइड पर फिला और दिनको लाराम से क्या फील्डिंगी है सबरदस्त देखने लाए गुलेल की भादी बाल फेकी सीरा क्रीज पर अच्छा हुआ मैदान पर बल्ले बाजी टीम को मिलाए एक मजबूत विपाच्छ सही से टाइम नहीं कर पाए सिंगल्स की लंडी सुरम को चाबके की रोश्नी दिखाई दी जबरदस बाउडरी इस जन्नाते दाशा के भेजा गेम को अच्छी की फिल्डर्स पूरी तरह चाटर्स अच्छी बाले लेक्स पिल्डर आ रहेंगे इन बाजी के लिए एक टप आउड गें बांडरी में अच्छी फिल्डेंग अच्छी फिल्डेंग अच्छी फ्रोप है किसी रस्पंस के उपर शूद बूस दिखाई बल्ले बाज में जाने दिया इस गेंग को हल्के हाटों से अलसाइड पर फिल्डर्स पिल्डेंग और बिल्कों आराम से अच्छा प्रया जाने दिया गेंग को इस बार खटामनाग गेंग थी जाने दिया इसे एक संतुष्टी पूर्ण समागती हुई बॉलर की क्योंकि बल्लो बाज के रणो पराउं कुछ भगा के रखा गेंग बाजी के लिए आ रहा हम लेगेंग राम स्विंग करके बिलिग्री एल्लो बाज बहुत मुश्किल में ताम साइड पर क्लिक किया इस बार कुछ और रहनों के लिए फील्डर की बहुत अच्छी थ्रो सीधा स्टंप्स के ऊपर पाफर बिलिग्री एल्लो बाज पूरी करा समंजस में खजब की पूर्टी और तेज थ्रो ये है उंदाक्षे द्रक्षन पाउम साइड का क्लिक किया इस बार को चोर रहनों के लिए बालर की विश्वास भरी अपील करमपाय को भावक नहीं अपील को नकार बिया फिल्डिंग साइड की ओर से थोड़ी आकरामक शैली का प्रदर्शन ओफसाइड कवर्ज की तरफ बहत्रीन स्ट्रोक लेकिन फिल्डर्स ने रोका एक किपायती ओगर समाप प्लाइड गेन बाजी में तरी वर्तन विपक्षिय तीम द्वारा दाइव नगाई और तरी कमाई बाउंडरी नहीं मिल पाई बाजुओं में दम है फिर खाहे का अखरम है इस थाव विश्वस निये फिल्डिक से दर्शक पागल हुए जा रहे है पूचा के मारा है उम्मीद नहीं थी कि कैच हो देंगे स्ट्राइक अब जा रहे है अप पवेलियन का रास्ता नापके हुए नए बल्लेबाज आये हैं इनको पारी के अंग तक टिकना चाहिए बल्लेबाज यहाँ कोई खत्रा नहीं लेगा चाहते थे फिर से कोई रण नहीं समयजदार बॉलिग बैट्समन पूरी तरब भुका खा गए हलके हाटों से अंसाइड कर फिला और बिल्कुल आराम से वापस की स्टाइब आई है क्या यह आउट है जोरदार अपीर अंपायर प्रभावित नहीं कोई विकेट नहीं गेंद बाजी के लिए आ रहे हैं मीडियम पेसर अंचाइड कर प्लिक किया इस बार कुछ हो रहने के लिए बहुत अच्छा प्रया स्पील अंगरा बढ़िया थ्रो यह थोली धीमी गती की गेज और अंप्ले फील्डर का एक शांदार क्रेंश फील्डर्स का पूरी तरह से वर्चस वो कुछ नहीं मिलने वाला भाई लेकसाइड वीजिन के तरफ स्क्वाइर खेला मगर कोई रन नहीं डॉलर की परफेक्ट लेंड बिलिवरी पहुच शांदार बल्ले बास दुविधा में पहुच शंदर गेम स्विंग करती हुए सही से टाइम नहीं कर पाए खेल दिया सीधा फील्डर के हाथों में इनको अपनी टीम के लिए टिक कर गेम के अंत खेलना होगा अच्छा मिश्चरन कर रहे हैं यहाँ पर एक पाट टाइमर को ला करते इसे पता है कि एक एक रोका हुआ रन माईने रखता है मस्बूद बाजों ने खूब सुरत ठोप है का जाने दिया बल्ले बाज ने गमदार शाट लगाया जो गति के साथ जारा डीप कवर्स की हुए जो से बहतर चार बहतरी इंशाट एक टपा गेंज बाउंडर के रहा है अपनी शुरुआत पर ये खुरक्षित खुआ के साथ शांदार तरीके से ड्राइब किया कवर्स के खेतर में लेक्स पिनल आ रहे हैंगे इंबाजी के लिए एक फिल्डर ग्रीपिंग के लिए फिल्डर के हाथ में मानो कह रहे हो आईए आपी का इंपजार था बन्लेबाज निराशा पूरवक वापिस जाते हुए नए बन्लेबाज आए है इनको पारी के अंग तक टिकना चाहिए जाने दिया गेंद को सुरक्षित रूप से खेल रहे हैं बन्लेबाज को एक एक रंग के लिए अच्छी खासी लगाई करनी पड़ रहे हैं फिल्डर की बहुत अच्छी थ्रो सीधा स्टंप्स के ऊपर फ्लाइट इंडी भी ठैकी थोड़ी से काप्स पिन के साथ लेक्साइड वीजेन के तरफ स्क्वाइर खेला मगर कोई रं नहीं